जय श्री सीताराम। 29 जुलाई सन 2022 मतलब आज से एक हफ्ते आठ दिन पहले पृथ्वी अपनी धुरी पर मतलब उसका जो रोटेशन है अपनी धुरी पर वो सबसे तेज़ी से घूम गई। और इसमें 1.5 समथिंग मिलीमीटर सेकेंड का डिफरेंस पैदा हो गया। इसके पहले हम सुनते आए थे कि <clears throat> बांधों के संबंध में जो नदियों पर बाँध बनाए जाते हैं, उनके संबंध में यह कहा जाता था कि अगर बहुत ज़्यादा बाँध बनेंगे तो फिर इससे एक जगह पानी इकट्ठा होने से पृथ्वी की गति पर असर पड़ेगा, अर्थात उसके रोटेशन की जो प्रक्रिया है वो स्लो होगी। लेकिन इसके बावजूद ये रोटेशन की प्रक्रिया फास्ट हो गई है। अब आप खुद अंदाज लगाइए कि ये प्रकृति हमसे कहना क्या चाहती है। जो अभी दो दिन पहले वापस से आइसलैंड का जो ज्वालामुखी फूट गया है और लोग फिर वापस वहाँ पर टूरिस्ट जा रहे हैं और अच्छे अच्छे <clears throat> तरीके से शूट कर रहे हैं, वो फिर से चालू हो गया है। इस बार इस बार वो एक साथ एक जगह से नहीं निकल रहा है, बल्कि पाँच सात जगहों से लावा निकल रहा है। लावे के संबंध में मैंने पुराने वीडियो में बताया है काफ़ी कुछ कि इससे कैसे रोटेशन पे और पृथ्वी के मैग्नेटिक फील्ड पे भी असर पड़ सकता है। ये एक संभावना है। विज्ञान खुद भी हाइपोथेसिस में जीता है। अगर आप लोग बहुत विज्ञान विज्ञान करते हो तो इस चीज़ को मानिए, विज्ञान खुद भी बहुत बड़े हाइपोथेसिस में जीता है। और उसके मुकाबले में मानता हूँ कि भारतीय सनातन धर्म की जो भी संभावनाएँ हैं, जो भी हाइपोथेसिस आप लोग अगर कह रहे हैं उसको, हालाँकि तो नहीं मानता, मैं सच्चाई मानता हूँ, अगर ऐसी चीज़ें हैं तो भारतीय सनातन की हाइपोथेसिस विज्ञान से कहीं आगे है और आधुनिक विज्ञान ने हमसे शिक्षा ली है इस मामलों में, यहाँ तक कि आर्टिफिशियल डेवलपमेंट के मामले में भी शिक्षा ली, ली है। वापस आते हैं कि ये पृथ्वी तेज़ से घूम गई, अपने रोटेशन को जल्दी पूरा की और संभावना है कि आगे और भी जल्दी पूरा करेगी। तो इससे जो उथल-पुथल मचेगी वो एक युग परिवर्तन जिसकी बात लगातार बहुत लोगों द्वारा की जा रही है, कल्की अवतार की बात की जा रही है, ये एक युग परिवर्तन के जैसा ही असर डाल रही है। हम ये भी देख रहे हैं कि विश्व की जितनी सत्ताएँ हैं वो आपस में बेचैन होना शुरू हो गई हैं और उनकी ये बेचैनी भी बढ़ती जा रही है। क्या कल्की अवतार निकट है? जय श्री सीताराम।